हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के channel the way of growth में। दोस्तों, आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि अगर हम इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो उसमें हमें Profit ज़्यादा बनता है या फिर उसी कैपिटल पे अगर हम मंथली option selling करते हैं उसमें हमें ज़्यादा Profit बनता है। वही मैं आपको बताने वाला हूँ। और लाइव, अ, जो मैंने किया है, अभी आप लोग देख रहे होंगे कि हम अभी इंट्राडे पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है। तो इंट्राडे में हमने कितना रिटर्न बनाया है इस फरवरी मंथ में, और अगर हम अपनी मंथली option selling, अ, स्ट्रेटेजी के हिसाब से काम करते हैं तो उसमें हमें कितना परसेंट रिटर्न बनता, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं और यहाँ पे आप देखिए जो मेरा अभी इक्विटी कर्व यहाँ पे दिखा रहा है, तो ये भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काफ़ी ठीक तरीके से हमारा जो है पोर्टफोलियो ग्रो हो रहा है, ठीक है। बट चलो, हाँ, हम आपको अपना पीएनएल दिखाते हैं और सबसे पहले हम एफ एंड ओ चूज करते हैं। और यहाँ पे, अ, इसको दिखाने का पर्पज़ क्या है वो मैं आपको भी बताऊंगा, क्योंकि कि हम इस फरवरी मंथ में हमने काम किया है और इंट्राडे में आप देख रहे हैं फरवरी मंथ में, अ, इंट्राडे में जो लोग काम कर रहे होंगे, option selling कर रहे होंगे, उनको पता चल रहा होगा कि, अ, कि उनके जो है डेली जो, क्योंकि सेलिंग कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस लगाना जरूरी है और स्टॉप लॉस आप लगा रहे हो तो दोनों तरफ के आपके स्टॉप लॉस ट्रिगर हो रहे हैं। ये हमें फरवरी मंथ में बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो हमने, अ, फरवरी में हमने लगभग 79,000 के आसपास हमने Profit बनाया है, ठीक है। और इसमें एक्चुअली मैंने 2 दिन काम भी नहीं किया, आज भी मैंने काम नहीं किया था और कल भी मैंने काम नहीं किया था। अगर इन दो दो दिन में हमने काम किया होता तो हम डेफिनेटली हम Profit में निकलते और ये हमारा Profit, अ, हो सकता है कि 1 लाख के ऊपर निकल जाता। बट प्रॉब्लम यही थी, मैंने अपने Telegram Channel पे भी अपडेट किया हुआ है कि मैंने किस वजह से ट्रेड नहीं डाली है। तो आप देखिए कि यहाँ पे, अ, मैंने रीज़न भी लिखा है, क्योंकि अभी क्या है ऑप्शन प्राइस, अ, जो प्रीमियम है उसमें सडन स्पाइक आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे एसएल ट्रिगर हो जाते हैं और कभी-कभी अगर एसएल ट्रिगर ना हो उस केस में हमें ज़्यादा लॉसेस भी देखने को मिलते हैं। तो अगर आपने Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो आप यहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। बहुत ही लिमिटेड हम कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं, लेकिन, अ, मतलब करते हैं, मतलब शेयर करते हैं, अ, जैसे आपको भी डिस्टर्बेंस ना हो कि भाई दिन भर में 100 मैसेज आ रहे हैं, आपको एक भी मैसेज समझ में नहीं आ रहा कि, क्योंकि जब 100 मैसेज आपके पास आएंगे तो आपको पढ़ने का टाइम होगा नहीं, तो आप कोई भी मैसेज नहीं पढ़ पाओगे, तो जिसमें से इन्फॉर्मेशन जो, जो आपके लिए काम की चीज़ होगी वो भी आपसे मिस हो जाएगी। तो मैं 1-2 मैसेज ही डालता हूँ दिन भर में, लेकिन जो काम के मैसेज होते हैं वही डालता हूँ। फालतू बकवास करके यहाँ पे पैसा नहीं बनता, पैसा बनता है रियलिस्टिक चीज़ों से, ठीक है। अब मैसेज तो हम कहीं से भी गूगल पे इतना डाटा है उसको कॉपी करके पेस्ट करके हम डालते रहे, नई नई कोटेशन डालते रहे, लेकिन उससे पैसा नहीं बनता, ठीक है। तो ये सबको पता है, तो वो चीज़ हम यहाँ करते नहीं है, बकवास नहीं होती है, सिर्फ काम की चीज़ें होती हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो मेरा पर्पज़ ये था कि हमने फरवरी में, अ, 80,000 बनाया है और अगर हम इस जो हमने इंट्राडे स्ट्रेटजी की इसमें हमारा 80 बना है, अगर हम इसी कैपिटल को जो मान लीजिए अभी लगभग 20 लाख के आसपास मैं कैपिटल यूज़ कर रहा हूँ, और 20 लाख का कैपिटल अगर मैं option selling मंथली वाली स्ट्रेटजी पे लगाता तो मैं कितना रिटर्न बनाता, वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं सिमुलेटर पे और यहाँ पे हमारी बैक टेस्टिंग भी हो जाएगी स्ट्रेटजी की और रिटर्न कितना बन रहा है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो video में बने रहिए, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही, अ, इंफॉर्मेटिव video है, क्योंकि आपको यही नहीं समझ में आ रहा है कि भाई हम किस स्ट्रेटजी पे काम करें। यूट्यूब पे दुनिया भर की स्ट्रेटजीज पड़ी हुई हैं, अब आपको समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे काम किस पे करना है, प्रॉब्लम ये है। प्रॉब्लम ये नहीं कि स्ट्रेटजी नहीं है, यार मुझे कोई स्ट्रेटजी नहीं मिल रही है, ये प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि किस स्ट्रेटजी पे काम करूँ कि मेरा पैसा बने, ठीक है, वो यहाँ पे समझना जरूरी है। इंट्राडे करूँ, स्विंग ट्रेडिंग करूँ, मंथली, मंथली, अ, एक्सपायरी पे काम करूँ, वीकली एक्सपायरी पे काम करूँ, कंफ्यूजन ये है। आप थोड़े दिन वीकली पे करते हो, वहाँ नहीं बनता है, फिर मंथली पे आते हो, मंथली में भी नहीं बनता है, फिर आप इंट्राडे में भी आते हो, हर जगह ट्राई कर रहे हो लेकिन पैसा नहीं बन रहा। प्रॉब्लम ये है। तो वही चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको कैसे काम करना है, इंट्राडे पे करना है, मंथली करना है, वो चीज़ आप यहाँ से समझ जाओगे, लर्न कर जाओगे आप इस वीडियो को अगर आपने पूरा देख लिया, क्योंकि हर एक चीज़ हर जगह पे काम नहीं करती है, ठीक है, उसका समय होता है। तो वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। बाकी अगर कुछ लोग जो हैं, अगर मेरे टेलीग्राम जो एफ एन ओ गेनर्स है, हमारा प्रीमियम चैनल है, उसको अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप बहुत ही नॉमिनल फीस में यहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन बटन पे क्लिक करके यहाँ पे हमारे दो ग्रुप हैं, अ, जिसमें आपको ग्रोथ गेनर्स मिल जाएगा। यहाँ पे मैं इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड जो भी डिसीजन लेता हूँ वो मैं आपके साथ में शेयर करता हूँ कि हाँ मैंने यहाँ यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया है, ठीक है। रिकमेंडेशन कोई भी नहीं है, बट जो मैं करता हूँ वही मैं आपको बता रहा हूँ, आप उसे समझ सकते हैं, सीख सकते हैं। बाकी एफ एन ओ गेनर्स में जो इंट्राडे से रिलेटेड जो भी मैं, अ, या कह दो ट्रेडिंग से रिलेटेड ऑप्शन से, आप, क्योंकि ऑप्शन में ही करता हूँ, फ्यूचर में करता नहीं हूँ मैं, तो ऑप्शन से रिलेटेड जो भी ट्रेडिंग में करता हूँ वो मैं आपको यहाँ पे इस ग्रुप में आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम चलते हैं स्ट्रेटजी की तरफ और यहाँ पे हम देखते हैं कि अगर हम मंथली option selling वाली स्ट्रेटजी पे काम करते हैं तो हम कितना रिटर्न बनाते हैं। तो सबसे पहले हम, हम चलते हैं, हमें फरवरी मंथ का बैक टेस्ट करना है, तो जनवरी की एक्सपायरी 25 तारीख को थी, तो हम, अ, अ, 26 को अच्छा छुट्टी थी, तो हम क्या करेंगे 29 तारीख को अपनी ट्रेड डालेंगे, ठीक है। कब? 29 तारीख को। आप चाहो तो 25 तारीख को भी डाल सकते हो, क्योंकि 26 की शायद छुट्टी है, इस वजह से 26 यहाँ पे हाईलाइटेड नहीं हो रहा, तो आप 25 को भी डाल सकते हो, ठीक है। और हम 25 में हम 10 तारीख 10 बजे सुबह ट्रेड डालेंगे। अब सेकंड काम क्या आता है कि हमें Bank Nifty करना है और मंथली एक्सपायरी में करना है, तो सबसे पहले एक्सपायरी चूज कर लो। एक्सपायरी हमने चूज कर ली 29 फरवरी की। अब हमें क्या, अब हमें कौन सा डेल्टा सेल करना है, तो डेल्टा मैंने आपको पहले वाली वीडियो में बताया है कि डेल्टा आपको चूज करना है according to the VIX. VIX कितनी चल रही थी, अब मैं 25 तारीख को विक्स देख लेता हूँ, एक सेकेंड। विक्स का चार्ट, इंडिया विक्स का चार्ट मैंने निकाल दिया है और इसमें मैं 25 तारीख को विक्स चल रही थी 14-15 के आसपास, मतलब 15 के आसपास, यानी कि मिड विक्स है। मिड विक्स में हम क्या करते हैं, पॉइंट टू डेल्टा सेल करते हैं। तो अब हम जाएंगे यहाँ पे पॉइंट टू डेल्टा सेल, सेल करेंगे। तो पॉइंट टू डेल्टा कहाँ पे मिल रहा है, ये मिल गया हमें पॉइंट टू डेल्टा, मतलब दो सौ पचास रुपये का प्रीमियम ये हमें मिल रहा है। और यहाँ पे आप देखिए लगभग 2500 पॉइंट दूर, मतलब विक्स बढ़ने से ये फायदा होता है कि हमारी रेंज बहुत बड़ी बनती है, मतलब 2500, मतलब जो मार्केट चल रही है वहां से 2500 ऊपर की तरफ आपको मिल रहा है। तो मैंने इसको सेल कर दिया, ठीक है। और सेम ऐसे ही हम 250 की पुट भी सेल करेंगे, उसके आसपास का प्रीमियम। ये सब मैंने स्ट्रेटजी में बताया है, तो आप वहां से जाके स्ट्रेटजी समझ लें अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो। लेकिन आप इसको समझिए, मैं इतना डिटेल में आपको बता रहा हूँ, आपको यहाँ पे भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं अ, 20 लॉट से कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने, अ, इंट्राडे वाली, अ, पोजीशन 20 लॉट से की थी, तो यहाँ पे मैं 20 लॉट डालता हूँ, ठीक है, ताकि कंपेरिजन करने में हमें आसानी हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमने 20 लॉट से ये ट्रेड इनिशिएट की। लगभग यहाँ पे हमारा कितना मार्जिन लग रहा है, मार्जिन अपडेट होने देते हैं।
अभी आ जाएगा, थोड़ा टाइम ले रहा है। अब देखो लगभग 16 लाख के आसपास, ये मार्जिन थोड़ा कम ज़्यादा होता रहता है, लेकिन मैं अगर मैं ये मान चलता हूँ अगर मेरे पास में 20 लाख का कैपिटल है तो मैं 20 लॉट से ही करूँगा, भले इसमें मार्जिन 16 लाख ही लग रहा है, क्योंकि मार्जिन बीच में जब हम एडजस्टमेंट करेंगे तो मार्जिन 1-2 लाख से ऊपर नीचे होता रहता है, ठीक है, उसकी प्रॉब्लम ना हो इसलिए मैं सेफर साइड से ही चलता हूँ, ठीक है। तो 20 लॉट मैं यहाँ पे करूँगा। अब मैं यहाँ से वन डे से आगे बढ़ा रहा हूँ, ठीक है। जैसे ही हमारा एक प्रीमियम दूसरे प्रीमियम के आधा हो जाएगा वैसे हम इसमें एडजस्टमेंट करेंगे। ये हमारे रूल्स हैं। रूल्स ये नंबर 1 हो गया। दूसरा रूल्स क्या है, मैक्सिमम Profit हमारा 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। 1-2% की टॉलरेंस चल जाएगी, उसका कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उससे ज़्यादा अगर मैक्सिमम Profit दिखाएगा तो हम इसको होल्ड नहीं करेंगे, फिर से हम ट्रेड बनाएंगे, ठीक है। <clears throat> चलो अब यहाँ पे देखो प्रीमियम क्या है, प्रीमियम 50% ज़्यादा गल चुका है, तो हमें क्या करना है, जो प्रीमियम गल चुका है उसको हमें बुक कर लेना है, और जो दूसरा वाला प्रीमियम बचेगा उसके इक्विवेलेंट की हमें, जैसे पुट बच, ये कॉल बचा है 350 का, मतलब मोटा मोटी, और तो हमें 350 के आसपास का पुट देखना है, ठीक है। चलो 350 के आसपास का पुट देख लेते हैं। ये 342 मिल रहा है, इसको हमने सेल कर दिया, ठीक है, 20 लॉट से। अब देखो हमारी ट्रेड फिर से बैलेंस हो गई, डेल्टा न्यूट्रल हो गया। अब हम चलते हैं फिर से वन डे से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमारी ट्रेड, अ, बैलेंस देखो 315 और, अ, 443, ठीक है। तो अभी 50% ज़्यादा डिफरेंस नहीं हुआ है, तो हमें इसमें कुछ भी नहीं करना है। हालांकि यहाँ पे आपको 18,000 का लॉस दिख रहा है, इससे आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आपको बस ये डिफरेंस देखना है। जैसे ही 50% ज़्यादा डिफरेंस हो जाएगा वैसे हम एडजस्टमेंट कर देंगे। तो चलते हैं आगे, वन डे से आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। अभी देखो ठीक है, रेंज में है अभी और Profit में हम आ गए और, और आगे चलते हैं। अभी देखो 282 अभी भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, वन डे से आगे बढ़ते हैं। जैसे ही ये डिफरेंस ज़्यादा बढ़ जाएगा वैसे ही हम, जैसे ही 50% ज़्यादा डिफरेंस हो जाएगा वैसे ही हम एडजस्टमेंट कर देंगे। अब यहाँ पे देखो आपने एक दिन से जंप किया, लेकिन इसमें क्या हुआ, यहाँ पे आपका जो है डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो गया। तो इस डिफरेंस मतलब इतना ज़्यादा डिफरेंस आप वेट थोड़ी ना करते रहोगे, आपको देखना होगा पीछे मार्केट में कि कब ये डिफरेंस बढ़ गया। जैसे कि आप देखो 204 और ये 418, तो यहाँ पे देखो डिफरेंस बढ़ना शुरू हो गया, 50% ज़्यादा होना शुरू हो गया। तो आप थोड़ा सा वेट कर लो, अगर ये और बढ़ेगा तो हम वैसे एडजस्टमेंट कर देंगे। तो हम 5-5 मिनट के चार्ट से चलेंगे, आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि ये डिफरेंस कैसे कब जो है हमारा ये, अ, 50% से ज़्यादा हो जाता है। मतलब 50% एक मिनिमम क्राइटेरिया है, उससे ऊपर निकले तो फिर एडजस्ट करना बनता है, ठीक है। तो अभी 417, हालांकि 50% ज़्यादा हो गया, लेकिन मैं 2-4-5 मिनट और देख लेता हूँ, ठीक है, 2-4-5 मिनट और देख लेते हैं कि भाई, हालांकि इसमें सोचना नहीं है, अगर हो रहा तो वहाँ पे कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। अब देखते हैं थोड़ा सा और बढ़ जाएगा तो मैं डेफिनेटली कर दूंगा। हाँ, अब मैं इसको कर देता हूँ, ठीक है। ये 50% से ज़्यादा डिफरेंस यानी 400 या 200, ठीक है। तो मैं इसको क्या करूँगा, इस वाले को बुक कर लूँगा। अब रह गई है 400 की, 420 रुपए की हमारी कॉल रह गई है, तो हमें 420 के आसपास का पुट देखना है, ठीक है। तो चलते हैं, हम्म, 420, 420, 430 है, 402 है, तो 400 थोड़ा पीछे रहते हैं, 402 वाला ले लेते हैं, ठीक है।
ओके, थोड़ा एडजस्ट होने दो। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, मैक्सिमम प्रॉफिट इसको भी ध्यान में देता रहना है कि भाई यहाँ पे जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो आपका फोर्टीन, अ, फोर्टीन पॉइंट, अ, फोर परसेंट का हो गया, लगभग पन-, साढ़े चौदह परसेंट के आसपास हो गया। मैंने कहा था कि दस परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होने देना है मैक्सिमम प्रॉफिट, एक दो पर, एक दो परसेंट का टॉलरेंस लेके चल सकते हैं, लेकिन ये उससे ज़्यादा निकल रहा है। तो इस केस में क्या करना है, जो हमने एडजस्टमेंट किया है इसको नहीं करना है। अब हमारी जो कॉल बची हुई है इसको हमें क्या करना है, इसको स्क्वायर ऑफ कर देना है। ये जो एक लेग बची है इसको क्या करना है, इसको स्क्वायर ऑफ कर देना है। तो अब टोटली आप इक्कीस हज़ार के प्रॉफिट आपने बुक कर लिया है, ठीक है। अब वन पॉइंट फोर परसेंट के प्रॉफिट में आप हैं। तो अब हमें क्या करना है, फिर से जाना है ऑप्शन चेन में, और ऑप्शन चेन में जाके फिर से हमें पॉइंट टू डेल्टा सेल करना है, ठीक है। ये रूल्स हैं, मतलब ऐसी स्ट्रेटजी आपको मिलेगी नहीं जल्दी, मार-, यूट्यूब पे देख लोगे आप, ये मैंने खुद अपने एक्सपीरियंस से बनाई है, ये रूल्स मैंने खुद बनाए हैं, ठीक है। तो आपको ऐसी मिलने वाली है नहीं। तो आप इसको देखो, अब यहाँ से फिर से जाएंगे पॉइंट टू डेल्टा, ये दो सौ बीस का मिल रहा है, पहले हमने पच्चीस सौ पे सेल किया था, अब देखो दो हज़ार प्लस पे, यानी दो हज़ार के ले-, रेंज ऊपर की साइड में हमें मिल रही है, ठीक है। तो हम इसको दो सौ बीस पे हमने सेल कर दिया। अब हम ऐसे ही पुट की तरफ जाएंगे, दो सौ बीस, दो सौ पच्चीस मिल रहा है, ये हमने इसको भी सेल कर दिया, ठीक है। अब देखो, अब हमारी ट्रेड बैलेंस है, अब हम आगे चलेंगे फिर से, हमें प्रॉफिट लॉस पे नहीं देखना है अभी, अभी हमें इन दोनों पे ध्यान देना है। अभी देखो, अभी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब और आगे बढ़ते हैं वन डे से, देखो अभी देखो, अभी देखो ये इसमें डिफरेंस बनना शुरू हो गया, तो हम क्या धीरे-धीरे चलेंगे और देखेंगे ये डिफरेंस कब ये फिफ्टी परसेंट ज़्यादा हो जाएगा, वैसे ही हम तुरंत इसको एडजस्ट कर देंगे। हमें डेल्टा को न्यूट्रल रखना है अपनी ट्रेड का, तभी जाके हम इसमें सक्सेसफुल हो पाएंगे। अब देखो अभी भी अभी ठीक है, कोई इशू नहीं है। अब हम थोड़ा अभी ट्रेड आ गई, अपने कंट्रोल में आ गई है। अब देखते हैं क्या कंट्रोल से बाहर जाएगी क्या, हालांकि जा रही है, तीन सौ के ऊपर निकलेगा पुट का प्रीमियम तो फिर हम इसको एडजस्ट कर देंगे, ठीक है। ये थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस लगाना पड़ेगा कि क्योंकि ट्रेड डिफरेंस ज़्यादा बढ़ रहा है तो, तो फिर ठीक है रेंज से निकल रही है, और लेकिन डिफरेंस कभी-कभी बढ़ता है फिर कभी-कभी फिर से रेंज में आ जाती है, तो वो उससे हमारे एडजस्टमेंट थोड़े कम हो जाते हैं, तो इसलिए हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं कि अगर डिफरेंस फिफ्टी परसेंट ज़्यादा ही बढ़ रहा होगा, नहीं अपने, अपने रेंज में आ रहा होगा, तो फिर हम एडजस्ट करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अभी रेंज में आ रहा है तो हम इसको थोड़ा सा रुक के करेंगे। अब देखो इसमें अभी ये एक मिनट पाँच मिनट पीछे देखते हैं। हाँ, अब मुझे लग रहा है कि ये डिफरेंस बढ़ गया है। एक मिनट रुको, पैंतीस, पैंतीस दस सत्तर बढ़ तो गया है, हालांकि पाँच मिनट और देख लेते हैं भाई, और देख लेते हैं पाँच मिनट, और देख लेते हैं पाँच मिनट। अब देखो अब नहीं, अब नहीं रहा जा रहा, ठीक है। एक सौ चौंतीस और ये दो सौ, ये तीन सौ के आसपास पहुंच गया, तो मैं क्या करूंगा, इसको मैं बुक कर लूंगा, और तीन सौ के आसपास का पुट बचा है अब हमारे पास, ठीक है। ये देखो ये पुट बचा है, तो हमें तीन सौ के आसपास, तीन सौ था ना, एक सेकंड, तीन सौ था ना, अब हमें तीन सौ के आसपास की कॉल देखनी पड़ेगी। तो अब हम चलते हैं, थोड़ा सा देखो आपको लग रहा होगा कि बोरिंग है, लेकिन ये बोरिंग नहीं है यार। देखो पैसा बनाना है ना, तो बोरिंग चीज़ें जहाँ पे पैसा बन रहा है, मैं आपको अपना वेरीफाइड पीएनएल भी दिखा रहा हूँ, अपना प्रॉफिट सब कुछ दिखा रहा हूँ, और उसके बाद में भी अगर आप वीडियो नहीं देखोगे, आप नहीं समझोगे, तो फिर, फिर वही है कि फिर आप जादू की छड़ी ढूंढ रहे हो ना यूट्यूब पे सर्च मारते हो, फिर हम बड़ा मुश्किल हो जाएगा मिलना। अब तीन सौ का कॉल हमने तीन सौ एक का मिल रहा है, तो तीन सौ एक का हमने सेल कर दिया।
ये, ये एक सिस्टम है, एक तरीका है, एक प्रॉपर मैनर है, उसी वही है option selling. ये साइकोलॉजी है, ठीक है, मनी मैनेजमेंट है, तब जाके पैसा बनता है। ऐसा नहीं कि आप, अ, स्ट्रेटजी आपको कोई रामबाण स्ट्रेटजी मिल जाएगी और उससे जो आपका पैसा बनना शुरू हो जाएगा, नहीं, एक प्रॉपर है, उस, एक सिस्टम है, उसको फॉलो करना है आपको, ठीक है। अब देखो बैलेंस हो गया हमारा, अब हम आगे चलते हैं, वनडे से आगे निकलते हैं। अब देखो दोस्तों, ये देखो अब आपका 40,000 का Profit अगले दिन ही हो, हो गया है, जो कि लगभग 2.4% का होता है, ठीक है। बट चलो अभी ट्रेड में कोई दिक्कत नहीं है, ट्रेड अभी बैलेंस में है, आगे चलते हैं। अब देखो इसमें से हो सकता है कि बैलेंस बिगड़ना शुरू हो जाए यहाँ पे, ठीक है। अब देखो 61,000 के आप Profit में हो, लगभग 3.5% Profit, 61,000 Profit हो चुका है आपको, इस चीज़ का ध्यान देना, ओके। और ये आपका अभी, अब मैं थोड़ा सा धीरे धीरे चलता हूँ आगे, देखते हैं कि ये डिफरेंस ज़्यादा बढ़ रहा है क्या। अगर ये ज़्यादा बढ़ रहा होगा तो फिर मैं, अ, एक सौ बानवे तीन सौ, ठीक है, अभी कोई दिक्कत नहीं है, अभी तक हम चल सकते हैं। अभी हम थोड़ा और आगे से जल्दी जल्दी बढ़ते हैं, अभी तो ठीक है, कोई इशू नहीं है इसमें। अब देखो यहाँ पे देखो ये डिफरेंस ज़्यादा हो गया, ये 300 के ऊपर निकल गया, 132 है। तो हम थोड़ा पीछे देखेंगे क्योंकि डिफरेंस ज़्यादा हो गया, हमें कम डिफरेंस, जैसे ही कम डिफरेंस पे हमें, अ, एडजस्ट करना है, क्योंकि हमें देखते रहना है ना अपनी पोजीशन को कि भाई ऐसा थोड़ी छोड़ देंगे अपनी पोजीशन को, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये 150 है और ये 360 है, तो हालांकि 50% से थोड़ा ज़्यादा ही डिफ-, डिफरेंस हो गया, बट हम यहाँ पे एडजस्ट कर देते हैं। और आप चाहो तो इसको और एक्यूरेट करके एक्यूरेसी के साथ में कर सकते हो, बट चलो ठीक है, मैं थोड़ा सा, अ, वो छोड़ देता हूँ कि थोड़ा सा टॉलरेंस छोड़ देता हूँ कि चलो ठीक है, हम ज़्यादा लॉस लेने के लिए भी तैयार हैं। तो अब देखो 350 का हमारे पास पुट बचा है, अब हमें 350 की कॉल देखनी है, ठीक है। हम थोड़ा और सेफर साइड चलते हैं। 350 की कॉल कहाँ गई, 350 की कॉल ये 348 मिल रही है, इसको हमने सेल कर दिया, ओके। अब चलते हैं आगे। अब आप यहाँ पे देखना मैक्सिमम Profit जो है 13% आ रहा है, ठीक है। तो 13% तक चल जाएगा, कोई इशू नहीं है। इससे ऊपर जाएगा तो फिर हम डेफिनेटली सोचेंगे कि इसको ट्रेड को क्लोज करें और फिर हम दूसरा, अ, पॉइंट टू डेल्टा सेल करें। अभी देखो हम 52,000 के Profit में भी चल रहे हैं, तो हम इसको लेके चल सकते हैं और वनडे से आगे बढ़ेंगे। अब देखो यहाँ पे क्या दिक्कत हुई है भाई, ये 490 हो गया, ये 200, तो यहाँ पे आपको लग रहा है ना ये 50% ज़्यादा हो चुका है, तो अब यहाँ पे आपको करना ही पड़ेगा इसको एडजस्ट। इसको एडजस्ट करो भाई, हमने इसको बुक कर लिया। अब 490 का कॉल बचा है, तो 490 का पुट हमें देखना है, ठीक है। तो 490 का पुट 480 मिल रहा है, इसको देख लो, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पे 15% से ज़्यादा मैक्सिमम Profit हो गया है। अब मैंने आपको क्या कहा था, इतना नहीं चलेगा, तो हमने जो एडजस्टमेंट किया है इसको हमें हटाना है। जो एक लेग बची थी कॉल वाली, इसको भी हमें स्क्वायर ऑफ कर देना है। अब पूरी ट्रेड आपकी क्लोज हो गई है और आप लगभग अभी 47,000 के Profit में हो, और अब फिर से आपको ट्रेड बनानी है। अब आप जाओगे फिर से और फिर से आप पॉइंट टू डेल्टा यहाँ पे सिलेक्ट करोगे, ऑप्शन चेन में जाके पॉइंट टू डेल्टा आपको सेल करना है फिर से। अब देखो 191 पे मिल रही है और लगभग 1800 पॉइंट ऊपर, पहले 2500 पॉइंट, फिर 2000 पॉइंट, अब 1800 पॉइंट, अभी भी 1800 पॉइंट आपको दूर सेल करने को मिल रहा है। This is the advantage of high wicks, ठीक है, आपको दूर दूर बन रही है। तो 190 हमने कॉल सेल की और 190 की हम पुट भी सेल करेंगे, ये हमने पुट सेल कर दिया, ठीक है। हाइड कर देते हैं ऑप्शन चेन को। अब हम चलते हैं यहाँ पे। अब, अब देखो फिर से हम इसको आगे बढ़ाते हैं। अब मैक्सिमम Profit देखो 9.2% है, अपनी रेंज के अंदर है। चलो आगे बढ़ते हैं।
अच्छा, अब देखो क्या प्रॉब्लम हुई है। अब एक बार एक तो 86 का हो गया, दूसरा जो 361 का हो गया, तो इतना ह्यूज डिफरेंस क्यों? क्योंकि हम वनडे से आगे बढ़ गए, तो हमें पीछे देखना पड़ेगा कि भाई कहाँ पे हमारी ट्रेड जो है बैलेंस बिगड़ रहा था। तो अब हम देख लेते हैं। अब देखो 115, 200 इतना, तो यहाँ पे हमारी ट्रेड का बैलेंस बिगड़ गया था, तो अब यहाँ पे हमें डेफिनेटली इसको क्लोज करना पड़ेगा। ठीक है, इसको हमने क्लोज कर दिया। अब 244 की पुट बची है, तो 244 के आसपास की हमें कॉल देखनी पड़ेगी। ऑप्शन चेन में जाएंगे, एडजस्टमेंट करेंगे, 244 के आसपास हमें क्या देखनी है, कॉल। 234 मिल रही है, इसको सेल कर दिया हमने। ठीक है, इसको हाइड कर दिया। अब देखो अभी भी हम 54,000 के Profit में हैं। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा Profit बढ़ना कम हो गया, देख रहे हैं आप कि एडजस्टमेंट ज़्यादा हो गए, क्योंकि मार्केट में ऐसा हो सकता है कि वॉलेटिलिटी बढ़ी हो या मार्केट ऊपर नीचे ज़्यादा कर रही होगी। ये देखो हम कौन से डेट में है, एक मिनट, कौन सी डेट में आ गए, बा-, 12 फरवरी को आ गए। तो 12 फरवरी में मतलब ये, ये जो है बड़ी बड़ी कैंडल बनी है <laughs> जो स्पाइक्स आए थे इन दिनों, उन्हीं का है इसका कमाल। चलो ठीक है, कोई नहीं, हम देखते हैं हमारी स्ट्रेटजी किस हद तक हमें बचाती है। अब देखो 215, 272, इन दोनों प्रीमियम को ध्यान में देना है आपको। ठीक है, अ, अब देखो 227, 225, 62,000 का Profit, Profit इंक्रीज हो गया। अब देखो यहाँ पे कम हो गया क्योंकि ये डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो गया, तो हमें ये डिफरेंस कहाँ पे हुआ है वो हमें देखना है। ठीक है, तो जल्दी से चलते हैं, 2 घंटे से पीछे करते हैं। अब देखो 170, 70 दूनी 34, यहाँ पे ये डेफिनेटली हमें इसको एडजस्ट करना चाहिए। ठीक है, इसको हमने क्या किया, एडजस्ट किया। अब देखो हमारे पास कॉल बची है 340 की कॉल, तो अब हमें जाके 340 का पुट देखना पड़ेगा। ठीक है, तो ऑप्शन चेन में गए, अब 340, 345 मिल रहा है, ये 318 कर लो। ठीक है, थोड़ा पीछे ही हम रहते हैं, 318। अब मैक्सिमम Profit यहाँ पे देखो कितना हो रहा है, 12.9% है। ठीक है, यहाँ तक तो चल जाएगा। अब आप लोग ये सोच रहे होगे कि यार इसमें कितने ज़्यादा एडजस्टमेंट करने पड़ रहे हैं। ठीक है, लेकिन मेरे दोस्त आप अपने एडजस्टमेंट करके अपना Profit बना रहे हो, क्या कम बात है क्या? आप लॉस देना चाहते हो क्या? तो एडजस्टमेंट तो करना पड़ेगा ना। अगर आप इंट्राडे कर रहे होगे, आप देखो इंट्राडे जब करते हैं तो डेली आपको 2 ऑर्डर सेल किए, दो, दो ऑर्डर बाय के डालने पड़ते हैं ना, तो वहां पे भी आपको 4 ऑर्डर डेली डालने पड़ रहे हैं ना, लेकिन उससे तो कम ही यहाँ पे आपके एडजस्टमेंट हो रहे हैं ना। डेली तो आपको नहीं 4 ऑर्डर लगाने पड़ रहे हैं, पूरे महीने भर के ट्रेड है तो इतने एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे। तो क्योंकि बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि यार इसमें तो हम ब्रोकरेज ही दे के रह जाएंगे, हमें इतने एडजस्टमेंट करने पड़ रहे हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्त ये समझो कि आप पूरे महीने की ट्रेड होल्ड कर रहे हो ना, तो इंट्राडे जो कर रहे हो उससे तो बहुत बेटर है ना फिर ये। ठीक है, तो उस चीज़ को समझो, लॉजिकल समझो, ऐ-, ऐसे नहीं कि बस आपको हवा में सब चीज़ दिख रही है उसको मत देखो। चलो इसको एडजस्ट हो गया, वन डे से आगे करते हैं, अब देखते हैं क्या होता है। अब देखो यहाँ पे फिर से हमारी ट्रेड में Profit कम हो गया है, अभी 60,000 का Profit था, अब 30,000 के Profit में हम बचे हैं सिर्फ। लेकिन कोई बात नहीं, हमें रूल के हिसाब चलना है, इसको कम ज़्यादा देख के घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है। अब देखो रूल क्या कह रहा है, अभी एडजस्ट करना है नहीं करना है, चलो आगे वन डे से आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई, अब 16,000 का ही Profit बचा। अब यहाँ पे देखो क्या 153 और 600, तो हमें पीछे जाना है और देखना है भाई कहाँ पे ये डिफरेंस इतना ज़्यादा हो गया है कि मार्केट में इतनी ज़्यादा तेजी कहाँ से आ गई। तेजी यही आई है जो देखो ये भागी है मार्केट इतनी ज़्यादा, उसी की तेजी है दिखाई, दिखाई दे रहा है यहाँ पे। बट हमें तो एडजस्ट करना है अपने रूल के हिसाब से।
अब हम थोड़ा आधे घंटे से और पीछे करते हैं। अब देखो यहाँ पे हमें एडजस्ट करना है क्योंकि 50% से ज़्यादा हो गया है, तो हमें इसको बुक करना है। अब 500 का कॉल बचा है तो 500 की पुट हमें देखनी है, ठीक है। तो 500 की पुट अगर हम देखेंगे तो ये आ गई है, हम थोड़ा पीछे रहते हैं, चार सौ चौरासी हमने इसको सेल किया। अब देखो सबसे पहले मैक्सिमम Profit जरूर देखो कितना आ रहा है, यहाँ पे 15% निकल रहा है, तो हमें ये एडजस्टमेंट नहीं करना है, तो हमें इसको कट करना है और जो हमारी एक ट्रेड बची है इसको भी हमें स्क्वायर ऑफ कर देना है। और अभी हम बाईस हज़ार के Profit में, अब हम फिर से जाएंगे और फिर से हम पॉइंट टू डेल्टा सेल करेंगे, ठीक है। फिर से पॉइंट टू डेल्टा मतलब ये हमें मिल रहा है एक सौ बानवे। अब देखो पंद्रह सौ पॉइंट ऊपर हमें मिल रहा है एक सौ बानवे, हमने फिर से सेल कर दिया। अब पुट की तरफ भी जाएंगे और इसमें भी हम एक सौ नब्बे के आसपास हम देखेंगे, एक सौ नब्बे, एक सौ इक्यानवे मिल गया, इसको हमने सेल कर दिया। अब हम जाएंगे फिर से और फिर से हम वन डे से आगे बढ़ाते हैं ट्रेड को और देखते हैं क्या होता है, ठीक है। अभी बाईस हज़ार का Profit था, अब बत्तीस हज़ार का Profit हो गया। ट्रेड हमारी अभी भी कंट्रोल में है, कोई दिक्कत है नहीं। अब देखो अभी हमारी ट्रेड, अ, थोड़ी सी, अ, इम्बैलेंस हो चुकी है क्योंकि 96 और ये 224, तो हमें इसको बुक करना है। अब 224 की कॉल बची है, ये कॉल है ना, 224 की कॉल है, तो 224 के आसपास की हमें पुट देखनी पड़ेगी। 224, 213 मिल रहा है, इसको हमने 213 पे सेल कर दिया, ठीक है। अब देखो मैक्सिमम Profit कितना आ रहा है, 9.1, ठीक है, चलेगा। अब हम फिर से वनडे से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या होता है। अभी देखो ये 300 और 126, तो डिफरेंस तो हो गया है, फिर इसमें भी हमें दिक्कत हो गई है, तो इसको हमें बुक करना पड़ेगा। तीन सौ आठ, तीन सौ आठ की हमारी कॉल है, तो 308 के आसपास की हमें पुट देखनी पड़ेगी, ठीक है। 308, ये 300 वाली मैंने सेल कर दी 20 लॉट से, ठीक है। अब मैक्सिमम Profit कितना आ रहा है, 10%, ठीक है, चल जाएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं एक दिन से और देखते हैं क्या होता है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे 256, ये 246, ठीक है, ये दो ट्रेड ही रनिंग है हमारी रेड वाली। अब देखो Profit 74,000 का, ठीक है, कमाल देखो आप इस ट्रेड का, इस पोजीशन का। अब आप देखो <clears throat> अभी भी डिफरेंस एक सौ अस्सी और दो सौ मतलब अठारह दूनी, अ, कितने होते हैं, 36, तो अभी भी नहीं है डिफरेंस 50% ज़्यादा, तो अभी भी इसको ट्रेड को होल्ड कर सकते हैं। अब आगे चलो, अब देखो 150 और 200, ठीक है, यानी कि अभी भी डिफरेंस नहीं 50% ज़्यादा है, अभी भी हमारी ट्रेड, अ, अपनी कंट्रोल में है और यहाँ Profit 1 लाख के ऊपर निकल गया है, ठीक है। और अब हम आगे चलते हैं, अब देखो Profit, अब देखो यहाँ 66 और ये 672, ठीक है। तो अब ये हमारी ट्रेड अनकंट्रोल हो गई, तो अब देख लेते हैं कहाँ पे अनकंट्रोल हुई, वो देखो। अब Profit छोड़ दो, अब ट्रेड को देखो, आठ दूनी सोलह, ठीक है, अभी भी नहीं, फिर पीछे और जाओ। अब देखो अस्सी नब्बे, अभी भी नहीं, थोड़ा और पीछे जाओ, 135 है ना। अब चलो तीस तीस मिनट से आगे बढ़ो, अब देखो कहाँ पे, ये देखो यहाँ पे पंद्रह मिनट पीछे करो, अब देखो 133 है और ये 228 है, 5 मिनट से आगे बढ़ाओ। अब देखो बारह दूनी चौबीस, दो सौ साठ, अब इसको कंट्रोल कर लो, 260 का पुट बचा हुआ है, 260 की कॉल देख लो फटाफट, 260 की कॉल, ये 260 की कॉल मिल गई, इसको हमने सेल कर दिया। अब यहाँ पे आ जाओ, मैक्सिमम Profit देख लेना, 12.7 है, चल जाएगा, ठीक है। ये दो ट्रेड हमारी रनिंग में, इनको देखो, आगे बढ़ाते हैं। अब देखो दो सौ, तीन सौ, एक सौ तिरपन अभी कंट्रोल में है, एक सौ, एक लाख बत्तीस हज़ार का Profit, ठीक है। आगे चलते हैं, अब देखो 94, एक लाख तिहत्तर हज़ार का Profit, ठीक है, 94 पे है ये, अब ये बैलेंस इनबैलेंस हो चुकी है, तो इसको हमें बुक कर लो। अब 216 पे पुट है हमारी, अब 216 की कॉल देख लो, 216 की कॉल देख लो दोस्तों, दो सौ तेरह, ठीक है, इसको सेल कर दिया। अब हमारी मैक्सिमम Profit कितना है, तेरह पॉइंट नाइन है। हालांकि इसने इतने पे हमें लेके नहीं जाना चाहिए, बारह तेरह तक चल जाता, तेरह पॉइंट नाइन चौदह परसेंट के आसपास हो रहा है। हमें इसको काट के फिर से बनाना चाहिए ट्रेड, लेकिन आप एक दिन का है हम देख लेते हैं। अब हम अब चाहें तो एक लाख तिहत्तर हज़ार का Profit हो रहा है, जो कि आठ परसेंट का Profit है। और हमने यहाँ पे कितना बुक किया इंट्राडे में, अस्सी हज़ार का Profit, ठीक है। इसमें अगर कल का और आज का भी जोड़ लेते तो भी तीस तीस, अ, साठ हज़ार और जोड़ लो, अस्सी और साठ कितने होते हैं, एक लाख चालीस हज़ार। इसमें एक लाख चालीस हज़ार बन पाते अगर मैं, क्योंकि मैंने दो दिन ट्रेड नहीं की, रूल के हिसाब से मैं ट्रेड करना चाहिए था, ठीक है। तो एक लाख, अ, साठ हज़ार, अ, नहीं, एक लाख चालीस हज़ार इसमें हो जाते और यहाँ पे हमें एक लाख तिहत्तर हज़ार बन रहे हैं और अभी हमें हमारी ट्रेड और आगे जा सकती है, ठीक है। अब देखो इसमें एडजस्टमेंट वही है कि मैंने कहा था कि नहीं च-, नहीं चलना है, तो ये देखो छः सौ निकल गई और ये छब्बीस है, ठीक है। तो अब हम चाहें तो इसको हटा के हम अपने रूल के हिसाब से चलते हैं और इसको मैंने क्या किया, बुक किया, ठीक है। अब हम फिर से जाके पॉइंट टू डेल्टा सेल कर सक-, सकते हैं। पॉइंट टू डेल्टा फिर से सेल करेंगे, कहाँ पे है पॉइंट टू डेल्टा, ये देखो ये ट्वेंटी टू नाइन्टी फोर की है और नाइन्टी फोर की हम यहाँ पे भी देख लें, नाइन्टी फोर नाइन्टी नाइन है, इसको मैंने सेल कर दिया, ठीक है। अब चाहे अब इसको आप बढ़ा लो, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये, ये जो है तीन सौ चली गई, तो तीन सौ तक आप वेट नहीं करोगे ना, आप पीछे जाओगे। वही, वही पुराना रूल, हमें जैसे फिफ्टी परसेंट ज़्यादा हो जाए हमने एडजस्टमेंट करना है। तो इसको एडजस्ट कर भी लोगे ना, तब आपको मैं बता देता हूँ, इसको एडजस्ट कर लोगे तो आपकी ट्रेड ये बहुत ही कंट्रोल में आ जाएगी, मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन मैं टाइम कम है इसलिए मैं इसको नहीं कर रहा हूँ, लेकिन चलो फिर भी मैं कोशिश करता हूँ, दिखा देता हूँ अगर हो जाता है तो, ठीक है। और देख लेते हैं, अभी भी कंट्रोल में है। एक लाख बानवे हज़ार के Profit में आप आ चुके हो, एक लाख पचानवे हज़ार के Profit में। तो मतलब कितना आप जब मंथ के एंड में पहुंच चुके हो, अट्ठाईस फरवरी को आप हो, और कितना आप एडजस्ट करोगे, लगभग दो लाख के आसपास Profit हो रहा है। तो मतलब मेन पर्पस ये था कि देखो मंथली में अगर हम काम करते हैं तो ऐसा नहीं कि मंथली स्ट्रेटजी बेकार होती है, इसको भी आप सही तरीके से करो। ये तो मैंने बहुत ही ज़्यादा, अ, मतलब बढ़ा बढ़ा के किया है। अगर मैं इसको प्रॉपर तरीके से करोगे लाइव मार्केट में अच्छे से, तो आपको Profit, प्रॉफिटेबिलिटी बहुत, आप, बहुत आपकी बढ़ जाएगी। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि किसी भी स्ट्रेटजी को आप यूज़ करो, लेकिन उसको proper system, proper back testing, proper तरीके से आप करो, मनी मैनेजमेंट के साथ में करो, तो आप जो है इसमें भी कमा लोगे, इंट्राडे में भी कमा लोगे और मंथली वाली उसमें भी कमा लोगे, ठीक है। तो वही एक सिस्टम को फॉलो करो। और यही मेरा एक पर्पस था कि आपको स्ट्रेटजी कोई भी खराब नहीं होती है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये कहा, अ, कि, कि, कि मंथली वाली स्ट्रेटजी बिल्कुल छोड़ दी आपने, क्या वो नहीं करोगे क्या, अब इंट्राडे फोकस करोगे। तो मैं, ऐसा नहीं है दोस्तों कि जब तक मेरी इंट्राडे काम कर रही है तब तक मैं इंट्राडे करूंगा, और जैसे मेरी मंथली भी काम आज शुरू हो जाएगा तो मैं मंथली पे भी काम करूंगा। ऐसा नहीं है कि मैंने कुछ छोड़ा नहीं है, समय के हिसाब से, हिसाब से मैं एडजस्ट करूंगा। और हो सकता है कि मार्च मंथ में मैं मंथली ट्रेड ही डालूँ। तो अगर आप लोग मेरी ट्रेड को फॉलो करना चाहते हो तो आप मुझे, अ, टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लो। एफ नो गेनर्स हमारा प्रीमियम ग्रुप है, उसको भी ज्वाइन करना चाहो तो आप यूट्यूब से ज्वाइन कर सकते हो। तो चलो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। ख्याल रखिए अपना। Thank you very much.